आपका एक बार फिर से स्वागत है मित्रों, हमारे इस सब्त्रिशी इंडिया एश्टराइट सर्च केंपेंग की हिंदी वीडियो शंकला में, मैं अम्रतान शुवाजपिया आप से भी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ तो जैसे पिछली बार हम सभी लोगों ने पिछले वीडियो में एक चीज़ देखी थी कि किस तरीके से ब्लिंकिंग फैसिलिटी का यूज़ करके हम लोग आपजेक्ट्स को नाम करण दे करके अपनी MPC रिपोर्ट में शामिल करते हैं MPC रिपोर्ट में शामिल करने के लिए हमने कुछ आप सभी के सामने कुछ शर्तों का विब्रण भी दिया था कि साथ अंकों का जो अबजेक्ट है उसको हम लोग केवल एनिलाइस करेंगे नाम नहीं देंगे अपना जो नाम है वही चलता रहेगा जो पाँच वरणों का जो अबजेक्ट है उसको भी हम अपना नाम नहीं देंगे जो नाम है वही चलता रहेगा उनके साथ वरणों और पाँच वरणों को नाम ना देने के अपने तकनीकी कारण है जिनके बारे में ब्रह चर्चा आगे की जा सकती है साथ ही साथ हम अपने टीम का नाम अगर किसी अबजेक्ट को देंगे तो वो वह होगा जो अभी तक अज्यात है अन्नोन है तो उन सभी तरीके के अबजेक्ट को हम लोग किस तरीके से कन्फर्म करेंगे तो उसके लिए तीन शर्ते थी कि object का movement जो है वो सीधी रेखा में straight line में होना चाहिए, उसकी speed constant होनी चाहिए, उसका magnitude भी constant होना चाहिए, अर्था चमक जो है जिस गति से वो चमक रहा है, जो उसकी दर है चमकने की वो एक लगवग लगवग constant होनी चाहिए, एक समान होनी चाह में इन सभी चीजों को analyze करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने SNR की values देखी, signal noise ratio जो की 5 से जादा होना चाहिए, और यह भी देखा कि यह hard and fast नियम नहीं है, कभी-कभी 5 के निकट अगर कोई संख्या है, तो हम लोग उसको round off करके 5 बना सके हैं, तो वह भी acceptable है, दूसरे number पे हम लोगों ने capital R जो की magnitude की value है उसको भी देखा, और यह भी कहा कि इसका variation चारो images में एक से जादा नहीं होना चाहिए, one के जादा variation magnitude का not allowed है, तीसरे number पे हम लोगों ने point spread function की बात करी, PSF की बात करी, जो की जादा हम लोग उसके अंदर नहीं गए, लेकिन graphs को देखने के लिए कहा, और graphs जो है, मैंने कहा कि जो white dots है, objects के जब image बन रही है, तो वो एक red band के आसपास होने चाहिए, यानि ज़्यादा चितरी हुई, या ज़्यादा फैली हुई image, नहीं होने चाहिए, well result होना चाहिए, तो इन सब चीजों के बात, हम लोगों ने कहा क अगर कुछ ऐसे objects आते हैं कि जो कि इन पर खड़े उतरते हैं, तो वो हमारे MPC report का हिस्सा बन जाएंगे, जो failure होते हैं, जो कि इन गुलों पर खड़े नहीं उतरते हैं, इन परिमान पर खड़े नहीं उतरते हैं, उनको हम लोग reject कर देंगे, तो जो accepted हैं, उनको हम लोग नाम देते हैं, true signature, और जो rejected होते हैं, उनको हम लोग नाम देते हैं, false signature, तो जितने भी हमारे MPC report में objects होंगे, वो सभी true signatures होंगे, तो अब हमने कहा था कि पिछली बार, कि अगली बार हम लोग अगले वीडियो में चर्चा करेंगे, कि किस तरीके से जो MPC report हमारी astrometrica में ब इस और भी अत्यदिक आवश्यक है, जो कि आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है, पिछली बार मैंने जब ये portal आपको दिखाया था, तो यहां पर कुछ बैग्यानिकों के citizen scientist के नाम जोड़े थे, लेकिन अपकी मैंने उनको बिगाड़ दिया है, उनको बिगाड़ने क एक बहुत मुलभूत कारण है, कि आपको पता होना चाहिए कि इन ग्यानिकों के नाम या आपके team members के नाम यहां पर जोड़े कैसे जाएंगे, क्या उसका कोई नियम है, पिल्कुल इनका एक नियम है, एक कुछ नियमों का इसमें शंकला है, जिसको आपको follow करना ही करना है, अन्यथा आप जो है उसमें citizen scientist के नाम नहीं जोड़ सकते, या कुछ ना कुछ error हो जाएगा, तो सबसे पहले आप ये जो rectangle अपने तरफ देख रहे हैं, तो इस rectangle में आप click करेंगे, आप नीचे आएंगे तो आप यह rectangle आपको भी लेगा, आप इसमें click करेंगे, मैं चाहता ह नाम अमरतांशू बाचपई है, तो अगर मैं यहाँ पर अमरतांशू बाचपई नाम को जोड़ूँगा, तो यहाँ पर अमरतांशू बाचपई मैं अगर पूरा नाम लिद दूँगा, A-M-R-I-T-A-N-S-H-U, ये मेरे नाम की spelling है, B-A-J-P-A-Y-W-E, तो अगर आप मैं जो आपका first name है, या तो आप उसका first name का प्रतम अक्षर ले ले और पूरा surname ले ले या पूरा middle name लेने, या फिर आप एक दूसरा काम कर सकते हैं, आप अपने last name का first letter ले लिजिए, और बागी अपना पूरा प्रतम नाम रख सकते हैं, जैसे V.Amrithanshu, V.Amrithanshu को अगर आप करेंगे, तो यह आपको यहाँ पर दिख जाएगा, और टिक लगा हुआ दिखेगा, आप टिक हटा सकते हैं, थोड़ी दिर के लिए, मेरे दूसरे दोस्त हैं, सुमित कुमार श्री वास्तव, तो अब अगर मैं जैसे उनका नाम type करता हूँ, सुमित कुमार श्री करता हूँ, तो आप देखिए, स. श्री वास्तव आजाएगा, यानि अगर आपका middle name है, तो वो भी चला जाएगा, मध्य नाम भी जो है, इसमें नहीं रहेगा, तो उसको एड करने का एक तरीका यह है, कि आप चाहें, तो श्री वास्तव का स मैंने ले लिया, डॉट लग इसमें जोड़ देता हूँ, तो यह तो बात रही, citizen scientist के नाम को जोड़ने की, अब बात आती है, कि मान लीजिए, कि आप से कोई गलत नाम एड हो गया, गलती से कोई नाम जोड़ जाता है, जैसे मेरा ही नाम दो बार है, सुमित कुमार श्री वास्तव जी का नाम ही दो बा करता हूँ, तो कुछ इस तरीके से आपको citizen scientist जो पहले से जुड़े हूँ है, वे नजर आएंगे, तो इसमें जैसे A.Wajpay है, इसको मैं विगावता हूँ, तो इसमें सामने जो cross इसके दिया गया, मैं cross पे click करता हूँ, देखिए A.Wajpay गायव हो गया, S.Shreevastav है, इसको भ जारण के तौर पे आपके सामने रख रहा हूँ, यहाँ पर जब आप analyze करेंगे, तो आपकी team के सदसे होंगे, जो image set यहाँ पर होगा, वो image set होगा, जो कि आप अपनी team के representative के तौर पे आप analyze करने वाले हैं, वो image set का यहाँ पर नाम होगा, और जैसे कि मैं बता चुका हू कि जैसे जैसे image की संख्या बढ़ती जाएगी, यहाँ पर नाम आगे आते जाएगे, तो आपको यहाँ पर confused नहीं होना है, तो अगले चरण में मैं इस वीडियो को थोड़ा सा विराम देना चाहूँगा, ताकि आप लोग इसको भली बात की देख लें, बार बार देखें और समझें कि किस तरीके से citizen scientist के नाम आपको अपने इस page पर जो कि IASC में आपकी team का page है, इसके एड़ करने हैं, इसके बाद आप निर्भीक होकर निर्बाद तरीके से अपने MPC reports को minor planets center की जो reports आपके astrometrica में generate हुई हैं, उनको आप इसमें save करने के बाद रह चाहें तो ब upload करके जमा कर सकते हैं, मैं आपके सामने अगले वीडियो में कुछ जो कि इसी का continuous हिस्ता होगा, उसमें मैं आपको वो upload करके दिखाऊंगा, धन्यवाद